जब भी कहीं दुनिया में कोई धम का कारे होता है बोधी का, बुद्ध का, धम का या संग का कारे होता है घर में या कहीं सामाजिक समारों में या पबलिक फिल्ड में या कहीं देश या विदेश में, सरकारी या गेर सरकारी, गौर्रमेंट का या नौन गौर्रमेंट तो वहाँ सबसे पहले बुद्ध को नमन किया चाता है उसको आम बोल चाल में वंदना कहते हैं इसके तीन भाग है पहला भाग है रतनत्य पाली के अंदर इसको रतनत्य बोलते है रतनत्य का मतलब है तीन रतन रतनत्य तीन रतन का मतलब है बुद्धो, धमो, संगो उसके बाद आती है तीन सरन रतनत्य को इंग्लिस में थिरी जैम से भी बोलते है तीन सरण जो आती है उनको थ्री रिफूजिस बोलते हैं पहली सरण है बोधी की सरण यानि बुद्ध की सरण फिर धंग की सरण आती है और फिर संग की सरण आती है उसके बाद वंदन आती है वंदन आती है बुद्ध की या सारे बुद्धों की फिर धंब की और फिर आती है संग की उन पारंगत लोगों के संग की तब जाके ये कम्प्लिट होती है फिर कोई सामाजिक कारेकरम आरम होता है ये जो वंदरा नाम से हम ये कारेकरम करते हैं या इसको याद करते हैं ये कोई करम कांड या कोई माननता ऐसी नहीं है कि ये करना नहीं है, या इसके बिना करे कोई काम होगा नहीं, या इसके करने से काम अच्छा होगा या खराब होगा, या ये कोई ऐसा है कि अगर नहीं करा तो कोई पापकर्म हो गया, और किया तो कोई सुचीता कम हो गया, यानि कोई सुब कम हो गया, कोई अच्छा काम हो गया. इसको करने का जो सबसे अच्छा फाइदा हमें मिलता है वो ये है कि एक तो असेंबली में सब लोग आ जाते हैं दूसरा अगर इसका सब्द का अर्थ शाब्द करत यानि सब्द सार वर्ड मीनिंग आपको पता है और आप एक एक सब्द को अच्छी तरह जानते हैं फिर इसका फाइदा आपके मन को आपके सरीर को और आपकी वानी को होगा जब तक आप इसका एक एक सब्द या इसका सार या इसका अर्थ नहीं जानेंगे और आप इसको आँख बंद करके जैसे पीछे वाले बोल रहे हैं वैसे ही आप बोलते रहेंगे या कोई आगे बोल रहा है और वैसे ही आप बोलते रहेंगे तो इसका आपको सिर्फ इतना फाइदा मिलेगा एक अच्छा सा गाना या अच्छा सा लेमे संगीत आपके कानों में पड़ेगा जो आपको थोड़ी सी रहात देगा या जो वहाँ वातावण में जो अच्छी अच्छी तरंगे अच्छी अच्छी लोग या मुस्कान एक साथ होगी क्योंकि सभी साफ सुद्धों के बैठते हैं उसका फायदा होगा संपूर्ण फायदा यानि पूरा फायदा इसका नहीं होगा इसलिए इसके सब्ध के अर्थ को जानना जरूरी है रतनत्य में जो सबसे पहले रतना है वो है बुद्ध बुद्ध जो रतन है उनको कैसे कहा जाता है कैसे उनके गुण को बताया जाता है ये इस रतनत्य में बताया गया है बुद्धो इतिपी सो भगवा अरहंग सम्मा संपुद्धो विज्जाचरण संपन्नो सुगतो लोक विदू अनुत्तरो पुरिष, दम, सार्थी सत्था, देव मनुस्सानंग बुद्धो, भगवा पी या भगवा इति ये रतनत्य में पहला बुद्ध का रतन है इतिपी सो भगवा इतिपी का मतलब है इति माने ऐसे और पी माने भी भगवा जो सब्द है वो ऐसे आता है जैसे मित्वा होता है, भगवा होता है यानि जिनोंने राग और देश को भगन किया है, खंडित-खंडित किया है, बिल्कुल जड़ से खतम कर दिया है उनको भगवा भी बोलते है और जो रंग वो पैंते थे चांड-बिन्दो की माता नहीं है यह सिंपल सा भगवा है, भगवा नहीं है भगवा है, और यह भगन से منा है जो राग देश सो भगन किया है तो इत視 पी सो भगवा यानि ऐसे भी हैं भगवा जिनोंने भगन किया है इनको बाद में भगवान भी बोलते हैं और भागवान भी और भगनुमान भी और भंगी भी बोलते हैं अरहंग सम्मासम बुद्धो अरहंग का मतलब है अरहे माने होता है जिनकी प्रसंसा की जा सके जिनका आदर किया जा सके जिनका सम्मान किया जा सके यानि वो ऐसे हैं कि उनका सम्मान किया जाकता है वो सम्मान के लायक है उनको बहुत ज़्यादा उनकी स्तुति की जा सकती है स्तुति गान किया जा सकता है सम्मा सम बुद्धो सम्मा माने होता है सम्म्यक, सम्म्यक का मतलब होता राइट बिल्कुल सही यह जो सम्म्यक शब्द है ये पूरे पाली साहित्य की जान है क्योंकि जैसे बुद्धी है हम ये कहें बुद्धी मान बुद्धी मान दो तरह से हो सकता है एक बुद्धी भी हो सकता है और एक सुबुद्धी भी हो सकता है यानि कि अच्छी बुद्धी वाला भी और खरा बुद्धी वाला भी भगनवान बुद्ध ने, भगवान ने, सुगत ने, तथागत ने, बुद्ध ने अपने सभी ऐसे सब्दों में जो सद्ध हैं जिनका दो रथ निकाला जा सकता है, जिनका निगेटिव रथ भी निकाला जा सकता है उनमें सभी में सम्यक लगाया है सम्यक का मतलब राइट सही यसे चाकू दोनों काम करता है चाकू सब्जी भी काटता है और जानवर भी मार सकता है किसी की जान भी ले सकता है उसका सम्यक जो इस्तमाल है वो सब्जी काटने का या पेड़ की छाल काटने का या कहीं किसी के दुख को दूर करने का होता है सम माने होता है बरावर और पून सम्मा सम का मतलब है सही और पून सम्यक्सम बुद्धो और बुद्धो का मतलब है जो बुद्ध है बुद्धो का मतलब एक बुद्ध से है अगर बुद्धा होता तो बहुत सारे बुद्ध होते, सम्यक सम्बुद्ध है, यानि ऐसे वो पून और सम्यक बुद्ध है, विज्जा चरन संपन्नो सुगतो, विज्जा चरन संपन्नो का मतलब है, विज्जा माने होता है विध्या, जो higher education होती है, या highest education होती है, उसको वि विज्जा चरण का मतलब है विज्जा प्लस आचरण यानि विज्जा में ग्यान में जो यान है उसमें वो हाइस लेविल पे हैं और आचरण में भी वो सबसे उन्नत हैं सबसे उपर हैं विज्जा चरण सुगतो सुगतो का मतलब है जिनकी गती सू है यानि सू माने अच्छ अच्छा होता है, कू माने खराब होता है, दू माने खराब होता है, अगर सू लगाते हैं तो वो अच्छा होता है, गती का मतलब यहां है, कि जो जीवन जी रहे हैं, वो और जो उनका जीवन का अंत होने वाला है, वो गती, यहां गती से मतलब दो है, यहां लगाता है, जो आगे आने वाली गती है, वो भी है, वो उनकी अच्छी गती है, अच्छा वेवार है, अच्छा उनका जनतिम पढ़नाम है, वो अच्छा है लोक विदू अनुत्तरो लोक विदू, लोक का मतलब है लोक जो बोलते हैं वो सरीर को बोलते हैं और लोक बोलते हैं जो बहारी जितने भी चीजें होती हैं उनको भी लोक बोलते हैं और जो सरीर से परह की चीजे हैं उनको लोक उत्तर बोलते हैं लोक विदू का मतलब है उन्होंने अपने सरीर को अच्छी तरह से जान लिया है और जो बाहर जितने भी किरियाएं चलती हैं जितने भी कर्म चलते हैं जितने भी कम चलते हैं उनको भी वो अच्छी तरह से विदू का मतलब है ज्यानी जानकार यानि उस सरीर के और सरीर के ब पूरी दुनिया चलती है, इसको भी लोग बोलते हैं और इनसे परे को लोक उत्तर बोलते हैं। अनुत्तरो पुरिस दम्व सारती, अनुत्तरो का मतलब है जिसका कोई उत्तर ना हो, जिसका कोई जवाब ना हो, यानि अनुत्तर, इनका कोई जवाब नहीं है, इन जैसा कोई नहीं है, ये अनकंपरेवल हैं, अनबीटेवल हैं, अनांसरेवल हैं, इनका कोई जवाब नहीं पुरिस दम्व सारती, यह जो पुरिस सब्द है, पुरिस का मतलब होता है, यहां जो चलन में चलता है, पुरिस का मतलब मेल से चलता है, मगर पाली भासा के अंदर पुरिस का मतलब व्यक्ति बाचक है, इसमें मेल भी है और फीमेल भी है, यानि जो पुरिस है वो व्यक्ति ह पुरिस दम सारती, दम का मतलब होता है दमन करना, दंत करना, यानि कि राग और द्वेस को समाप करना, जितनी भी गंदगी सरी के अंदर है, उसको दमन करना, उसको निकालना, यानि व्यक्ति की राग द्वेस की चीजों को खतम करना, उसके अंदर के मैल को खतम करना, सारती म सत्था सत्था जो बोलते हैं आपने बहुत वार सब सुनाओगा शास्ता शास्ता जो संस्कारिद भाजा है उसके अंदर बोला जाता है सत्था को शास्ता का शेय आता है इसमें शेय पाली में नहीं है ये सत्था है सत्था का मतलब है सास्ता या सत्था का मतलब है टीचर पढ़ाने वाले जानकाई देने वाले यानि के गुरू भी बोल सकते हैं गुरू या टीचर सत्था देव मनुस्सानंग देव मनुस्सानंग का मतलब है देवताओं का और मनुस्यों को यानि किसको सिखा रहे हैं, सास्ता किसके हैं, टीचर किसके हैं, गुरू किसके हैं, देवों के और मनुस्यों के देव उनको बोलते हैं, जो मन से सुद्ध होते हैं और पांच सील का पालन लगातार करते रहते हैं पहले से या उन्होंने बीच में शुरू किया लगातर कर रहे हैं और कोई वो ऐसा पापकर्म नहीं करते हैं उनको देव बोलते हैं और मनुष्व से वो होते हैं जो पांच सील का पालन नहीं करते हैं उन सब को मनुष्व से बोलते हैं तो किसको सिकाते हैं देव, मनुस्वानंग, देवों को और मनुस्वों को, बुद्धो भगवाती, बुद्धो भगवाती, यानि बुद्ध जो हैं भगवा हैं इती माने ऐसे, ऐसे भगवा बुद्ध हैं, ऐसे भगवान बुद्ध हैं, ये पूरी की पूरी जो तिरी जतन जो पहला बुद्धो है यह उसका सद्ध सार है और यह लगाता बोला जाता है इसको आप सब्दों को समझेंगे तो आपको बुद्ध के गुणों को समझ में आसानी से आएगी धन्यवाद असानं बुद्धो बगवावति आपको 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 कर दो कर दो कर दो कर संददब दो अजय है झाल अजय हैं जाल झाल